हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो एक गुड न्यूज़ लेके आया हूं मैं आप सभी बच्चे के लिए जो नीट के बच्चे हैं और जो जेईई मेन के भी बच्चे हैं उनके लिए भी, कि आप लोग का जो नोटिफिकेशन आने वाला है वो बहुत ही जल्द आने वाला है। आज PMO का एक बहुत बड़ा मीटिंग था, उस मीटिंग से इंटरनल सोर्स से हमें ये पता लगा है कि जैसे सिचुएशन में सुधार हो रहा है, अभी आप देख रहे हो कि कोरोना का हालत धीरे धीरे सही हो रहा है, इसके अकॉर्डिंग PMO से एग्जाम कंडक्ट कराने के लिए ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। It means जो जुलाई अगस्त सितंबर का महीना है, इसमें जो गवर्नमेंट ये प्लानिंग कर रही थी कि जेईई मेन और नीट का एग्जाम कंडक्ट करवा दिया जाए, उनके लिए ग्रीन सिग्नल मिल चुका है। लेकिन वैक्सीनेशन, ये मेन थिंग है, सभी बच्चे को वैक्सीनेट कर दिया जाए, ये अभी भी उनका प्राइमरी कंडीशन है कि सभी बच्चे को वैक्सीनेट कर दिया जाए। सेकेंड थिंग, 15 जुलाई तक, जून तो ऐसे ही चले जा रहा है अभी, 15 जुलाई तक जेईई मेन के एग्जामिनेशन होने के काफ़ी कम संभावना है। जेईई मेन के और भी कुछ अपडेट आने वाले हैं, वो मैं कल, कल अपडेट आ जाएगा तो कल के दिन के वीडियो में बता दूंगा आप लोग को। नीट वाले बच्चे मेरे, आप अपना प्रिपरेशन अप टू मार्क रखो, क्योंकि नीट का एग्जामिनेशन बहुत ही जल्द होना है। जल्द होना मतलब ये मत समझना 1 अगस्त को है, मैं स्टार्टिंग से बोल रहा हूँ 1 अगस्त को कोई एग्जाम नहीं है आपका। लेकिन जो आप अक्टूबर सोच रहे थे, अक्टूबर तक नहीं जाएगा ये पोस्टपोन होके, तो जी जान से पढ़ाई करना स्टार्ट कर दो। और मैं स्ट्रॉन्ग रीजन आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, देखो आज भी मैंने जो कंफर्मेशन लिया उसमें देखो बहुत सारे बच्चे रहते हैं कि सर अगर कल फॉर्म आ जाएगा तो, एक तो मैं ये आपको बता दूं कि 10 जून तक कोई फॉर्म आने वाला ही नहीं है, ना कोई नोटिफिकेशन आएगा अभी आपके पास, ना 10 जून तक कोई फॉर्म आने वाला है। 10 से 15 के बीच में कोई नोटिफिकेशन आने की संभावना है। अब देखो अगर फॉर्म 2 दिन बाद भी आ गया, ठीक है, अभी आप ऑलरेडी पता है आपको 6 हो गया, ओनली 54 डेज बचे हुए हैं। अगर कल भी फॉर्म आता है तो फॉर्म फिलअप के लिए बच्चे बोल रहे कि सर टाइम कम कर दिया जाएगा, क्या मिनिमम 20 डेज दिया जाएगा आपके हिसाब से? मान लेते 20 डेज दिया गया, करेक्शन के लिए कुछ तो टाइम दिया जाएगा, आप लोग बोलते हो 5 डेज ही, मतलब टोटल कितने हो गए 25 डेज। एक बात आप समझ लो, अगर 25 डेज भी ये लिया फॉर्म फिलअप करने के लिए और करेक्शन करने के लिए, तो फॉर्म फिल करने और एडमिट कार्ड आने के लिए मिनिमम 25 डेज का गैप चाहिए, 20 से 25 डेज का गैप चाहिए ही चाहिए यहाँ पे प्रोसेसिंग होने के लिए। ऐसा नहीं कि आज करेक्शन फिनिश हुआ और कल स्टार्ट हो जाएगा एडमिट कार्ड आना, बिल्कुल नहीं, क्योंकि देखो सेंटर अलॉटमेंट होता है वहाँ पे, हर सेंटर पे क्वेश्चन पेपर पहुँचाना है, ये देखा जाता है। मतलब इन सभी चीज़ों को कैलकुलेट करने के लिए, इन सभी चीज़ों को प्रोसेस करने के लिए मिनिमम कितने दिन चाहिए, 25 दिन चाहिए ही चाहिए। तो टोटल कितना हो गया 50 डेज। और मिनिमम कितना दिन पहले एडमिट कार्ड रिलीज होगा, 10 डेज पहले। ऐसा नहीं होगा कि 10 डेज पहले, 10 डेज से कम में एडमिट कार्ड रिलीज नहीं हो सकता है, मिनिमम 10 डेज। तो टोटल कितने हो गए 60 डेज, और 60 डेज तो अपने पास है ही नहीं। तो आप खुद बता दो क्या एग्जाम 1 अगस्त को पॉसिबल है एग्जाम वन अगस्त को कभी पॉसिबल नहीं है। अब, अब जो ये वीडियो बनाते फिरते हैं ना यहाँ पे कि कल ही एग्जाम हो जाएगा परसों, उनसे ये बोल दो भाई कि कल फॉर्म रिलीज हो जाएगा, दो दिन के अंदर फॉर्म फिलअप हो जाएगा, दो दिन बाद फिर एडमिट कार्ड रिलीज हो जाएगा, मतलब जून में ही एग्जाम खत्म करा दो, जून जुलाई में काउंसलिंग कर दो। मैं तो बोलता हूँ जून में ही काउंसलिंग करा के मेडिकल कॉलेज भी भेज दो सारे बच्चे को। मतलब आप खुद भी थिंक कर सकते हो ना। बहुत सारे आते हैं सर मोदी गवर्नमेंट है, गोदी गवर्नमेंट है यहाँ पे, अरे कोई भी गवर्नमेंट रहे भाई, गवर्नमेंट रहने पे यहाँ पे ये देखो ना एग्जाम पे एग्जाम कैंसिल हो रहे हैं क्योंकि बच्चे एग्जाम नहीं दे सकते। अब पिछले ईयर से आप इसको क-, क-, जो कैलकुलेट कर रहे हो ये मत करो ना, पिछले साल सिचुएशन डिफरेंट था, सब कुछ हो चुक-, हो चुका था, सिर्फ एडमिट कार्ड रिलीज करना था। उसके साथ ही साथ एडमिट कार्ड के साथ ही साथ आपको पता है कि दो बार आपका एग्जाम पोस्टपोन हो चुका था। मैं ये नहीं बोल रहा हूं आप पढ़ना छोड़ दो, मैं ये बोल रहा हूं कि दिन रात एक करके पढ़ना स्टार्ट कर दो, पढ़ाई करते रहो। लेकिन ये जो फालतू के न्यूज में आप अपना बीपी बढ़ाते हो ना, इधर जो इतना प्रेशर डालते हो ना, ये प्रेशर लेना आप छोड़ दो, ठीक है, क्योंकि एग्जाम पोस्टपोन होना है और ये होके ही रहेगा। आप तक जल्द ही खबर आ जाएगी, जल्द ही न्यूज आएगी। तब तक मेरे इंटरनल सोर्स से जो भी इंफॉर्मेशन आती है वो मैं आपको दे रहा हूँ। और जेईई मेन के लिए कल बहुत ही बड़ा एक इन्फॉर्मेशन आने वाला है, वो मैं कल के वीडियो में बताऊंगा। तब तक अच्छे से पढ़ाई करते रहो।